Welcome to next exam. आज है 27 अप्रैल 2023 और 27 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। लोगों को पेटेंट, कॉपीराइट और ट्रेडमार्क आदि के बारे में जागरूक करने के लिए हर साल 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे मनाया जाता है। अभी 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया था और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया जाता है। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम थी वन हेल्थ वन फैमिली। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और विश्व पार्किंसंस दिवस मनाया गया। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया। 15 अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया गया। 16 अप्रैल को हाथी बचाओ दिवस मनाया गया। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया। 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया गया। 19 अप्रैल को विश्व लेबर दिवस मनाया गया। 20 अप्रैल को चीनी भाषा दिवस मनाया गया। 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया गया। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। 23 अप्रैल को विलियम शेक्सपियर की जयंती मनाई गई। 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया और 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस मनाया गया। तो अप्रैल में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 200 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज कौन बने? तो अभी Shaheen Afridi 200 T twenty international wicket लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज बने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये हैं पाकिस्तान के क्रिकेटर शाहीन अफरीदी। इन्होंने 25 साल और एक सौ सत्तावन दिन की उम्र में ये रिकॉर्ड बनाया है। 200 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल विकेट लेने वाले ये सबसे युवा गेंदबाज बन गए हैं। अच्छा, क्रिकेट की बात है तो अभी प्रतिष्ठित सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया और शारजा स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज सात हजार रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी के एल राहुल बने हैं और Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की कंपनी अयोध्या में बायोडीजल परियोजना शुरू करेगी? तो अभी बेल्जियम की एक कंपनी अयोध्या में बायोडीजल परियोजना शुरू करेगी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कचरे से बायोडीजल उत्पादित करने के लिए ये एक दो साल का पायलट प्रोजेक्ट है। इसे बेल्जियम की कंपनी अयोध्या में शुरू करेगी। अब बेल्जियम तो ये है मैप में बेल्जियम। बेल्जियम की कैपिटल क्या है? ब्रुसेल्स। बेल्जियम की करेंसी क्या है? यूरो। और बेल्जियम के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? अलेक्जेंडर डी क्रू। कौन है? Alexander De Croo. Next question है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन के तीसरे चरण की शुरुआत की? तो अभी उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन के तीसरे चरण की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये स्कूलों के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए है फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन। इसमें पाँच टी हैं, पाँच टी के अलग अलग फॉर्म है। क्या है? Transformation, team work, technology, transparency और टाइम। ये फाइव टी हैं, फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन। ये स्कूलों के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए है और इसके तीसरे चरण की शुरुआत उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने की। अब उड़ीसा तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया है। उड़ीसा यानी कि भुवनेश्वर में जून 2023 में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेजबानी करेगा।
उड़ीसा सरकार द्वारा गंधमर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में a resurgent north east narratives of change नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है आशीष कुंद्रा ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस बुक का नाम आप याद रखिए, a resurgent north east narratives of change, इसे आशीष कुंद्रा ने लिखा है। अच्छा, अभी बोरिया मजूमदार द्वारा लिखित नई पुस्तक Sachin at the rate fifty celebrating a maestro का विमोचन हुआ। The great bank robbery NPS scam and the future of regulation पुस्तक बे पट्टाभिराम ने लिखी। नंदिनी दास ने कोर्टिंग इंडिया नामक नई पुस्तक लिखी। पीयूष बाबेल ने नई पुस्तक गांधी विरासत और सांप्रदायिकता लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में महँगाई राहत शिविर शुरू किया गया है? तो अभी राजस्थान में, राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने महँगाई राहत शिविर शुरू किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसमें पांच सौ रुपए में सिलेंडर मिलेगा, सौ यूनिट बिजली फ्री मिलेगी, किसानों को एग्रीकल्चर के लिए एक हजार यूनिट मिलेंगी। इस तरह की इसमें दस योजना है जिनका लाभ लोगों तक पहुंचाना है। महँगाई राहत शिविर ये चौबीस अप्रैल से तेईस अप्रैल तक राजस्थान में लगाए जाएँगे। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान की गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी मनरेगा के तहत श्रम दिवस उत्पादन में राजस्थान टॉप पर रहा। राजस्थान के जोधपुर शहर में दो दिवसीय बाजरा महोत्सव आयोजित किया गया। दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान में बनेगा। तेईस मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया है। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश का कॉमर्शियल लूनर लैंडर चाँद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया है? तो अभी जापान का कॉमर्शियल लूनर लैंडर चाँद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब जापान तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फूमियो किशिदा। और जापान की करेंसी क्या है? येन।
अभी भारत और जापान के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गार्जियन हुआ। भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। भारत और जापान के बीच संयुक्त अभ्यास बेर गार्जियन 2023 संपन्न हुआ है। मालाबार एक्सरसाइज 2022 जापान में हुई है और जापान ने समलैंगिक कपल के लिए साझेदारी प्रमाण पत्र योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मन की बात एट द रेट हंड्रेड पर राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो हमारे उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़। इन्होंने अभी नई दिल्ली में मन की बात एट द रेट हंड्रेड पर राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरे इन पर्सन क्वाड समिट की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी तीसरे इन पर्सन क्वाड समिट की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। तीसरे इन पर्सन क्वाड समिट इसकी मेजबानी अभी ऑस्ट्रेलिया करेगा। अब ऑस्ट्रेलिया तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने रतन टाटा जी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? तो अभी ऑस्ट्रेलिया ने रतन टाटा जी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में कैसे नियुक्त किया गया? तो अभी नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में अनंत माहेश्वरी को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अनंत माहेश्वरी और इन्हीं को अभी नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, नैस्कॉम इसकी फुल फॉर्म क्या है? National Association of Software and Service Companies. अभी टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स द्वारा रणधीर ठाकुर को एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में जस्टिस तरलोक सिंह चौहान को नियुक्त किया गया। मद्रास हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में जस्टिस बट्टू देवानंद ने शपथ ली है। एलआईसी ने चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में रत्नाकर पटनायक को नियुक्त किया है। सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने केनिची उमेदा को नया एमडी नियुक्त किया है। टाटा पावर ने प्रबीर सिन्हा को एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया और हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ निरंजन गुप्ता को नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एस I P R I की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक सैन्य व्यय में शीर्ष पर रहा? तो अभी Stockholm International Peace Research Institute की एक रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वैश्विक सैन्य व्यय में अमेरिका टॉप पर है, यानी कि अमेरिका अपनी सेना पर सबसे ज्यादा खर्चा करता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दूसरे नंबर पर चाइना है, तीसरे नंबर पर रसिया है और चौथे नंबर पर अपना देश भारत है। अब अमेरिका टॉप पर है तो अमेरिका की प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden. अभी भारतीय अमेरिकी राधा अयंगर प्लम को यूएस में deputy under secretary of defence नियुक्त किया गया। हरून द्वारा जारी ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में अमेरिका टॉप पर रहा है। नीली बेंदापुड़ी को यूएस इंडिया टास्क फोर्स में नामित किया गया है। वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार अमेरिका बना है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कूप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो अभी मोहम्मद शहाबुद्दीन ने बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है मोहम्मद शहाबुद्दीन, इन्होंने अभी बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। और बांग्लादेश के अब नए राष्ट्रपति तो यही बन गए हैं, मोहम्मद शहाबुद्दीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पहले पद्मश्री विजेता हिमांशु मोहन चौधरी का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो त्रिपुरा के पहले पद्मश्री विजेता थे हिमांशु मोहन चौधरी, इनका अभी चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे रिटायर्ड सिविल सेवा अधिकारी हिमांशु मोहन चौधरी, इनका अभी चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। अब ये त्रिपुरा के थे तो ये है मैप में त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन है? माणिक साहा। और त्रिपुरा के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। अभी त्रिपुरा हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस ए के सिंह नियुक्त हुए। चुनाव आयोग ने त्रिपुरा में मिशन नाइन टू नाइन शुरू किया। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया। त्रिपुरा सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की और त्रिपुरा सरकार ने मोबाइल पशु चिकित्सा स्वास्थ्य सेवाएँ शुरू करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेत्री को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है? तो अभी विद्या बालन को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अभी इनसे पहले आशा भोसले को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार मिला था और अब विद्या बालन को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार मिला है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कहाँ खोंगजोंग दिवस मनाया गया, तो अभी मणिपुर में खोंगजोंग दिवस मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट्स का आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मनामुदुराई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग मिला? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.